Hello guys, welcome back to my channel. आज हम सबके फेवरेट दही भल्ले बनाने जा रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। भल्ले बनाने के लिए हम उड़द दाल लेंगे थ्री बाय फोर कप और मूंगी की दाल आधा कप ले लेंगे। ये दाल हम अच्छे से धो के इनको भिगो देंगे चार से पाँच घंटे तक। पाँच घंटे से ज़्यादा हम इन्हें सोख करके नहीं रखेंगे। अब हम इन्हें ड्रेन कर लेंगे अलग-अलग जार में और इनको ग्राइंड कर लेंगे। दाल आप बिना पानी डाले ही ग्राइंड करेंगे। उड़द की दाल अगर आपको थिक लग रही है तो आप उसमें दो से तीन चम्मच ठंडे पानी के डालेंगे। मूंग की दाल ऐसे ही अच्छे से पिस जाएगी। अब हम इन्हें एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे और अब हम इन्हें फेंट लेंगे। दोनों दाल को अच्छे से मिला लेंगे और एक ही डायरेक्शन में इसको फेंटते जाएंगे। दस मिनट तक लगातार आप एक ही डायरेक्शन में दोनों दाल को मिला के फेंटते जाएंगे। इसी से आपके भल्ले सॉफ्ट बनेंगे और अच्छे से फूलेंगे। दाल को एक ही डायरेक्शन में फेंटने से इसमें एयर आ जाएगी, तो इसलिए हम इनको अच्छे से फेंट लेंगे बिना रुके दस मिनट तक। और देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी इसमें हो जाएगी। अब आप इसमें जीरा और नमक डाल सकते हैं। मैं इनको प्लेन ही बना रही हूँ। दाल को आप हाथ से ही फेंटेंगे और यही सीक्रेट है भल्ले सॉफ्ट बनाने का। दाल अब रेडी है। एक बड़े बर्तन में हम वन फोर्थ स्पून हींग डालेंगे, नमक डालेंगे आधी चम्मच और गर्म पानी डाल देंगे इसमें। जब हम भल्ले डीप फ्राई करेंगे उसके बाद हम इसी पानी में उन्हें सोक करेंगे। कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है। गैस की फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे, फ्राई करते हुए भी और तेल गरम जैसे हमने किया है वो भी हम मीडियम फ्लेम पे ही करेंगे। अब आप हाथ में थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और एक-एक करके इसमें भल्ले डालते जाएंगे। भल्ले आप अपनी चॉइस से बड़े या छोटे जैसे भी बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। जैसे हम इसमें अब भल्ले डाल रहे हैं तो टेम्परेचर डाउन हो रहा है तेल का, बट आप इसे मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे क्योंकि तेज़ पे करने से ये बाहर से ब्राउन हो जाएंगे पर अंदर कच्चे रह जाएंगे। भल्ले कढ़ाई में डालते ही आप कड़छी के साथ इन पे ऑयल डालते रहेंगे, उससे ये जल्दी से फूल जाएंगे। जिस तरह से आप पूड़ी बनाते हुए करते हैं उसी तरह से सब तरफ से इनके ऊपर आप ऑयल डालते जाएंगे और ये अच्छे से फूल जाएंगे। अब अगर हमने यहाँ दाल अच्छे से नहीं फेंटी है तो ये फ्लैट हो जाएंगे। दाल को अच्छे से फेंटने से ये फूलने शुरू हो जाएंगे। हम इनको सब साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे।
पाँच से छः मिनट में ये अच्छे से रेडी हो जाएँगे। अब हम इन्हें किसी प्लेट में निकाल के रख लेंगे। बाकी के भल्ले भी हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। और फिर एंड में सारे भल्ले एक बार दोबारा से इसमें डाल के फिर से डीप फ्राई करेंगे। अगर आप भल्ले बाद के लिए स्टोर करके रखना चाहते हैं तो आप अच्छे से इनको डीप फ्राई करके सेकेंड टाइम इनको ठंडे होने देंगे और आप किसी एयर टाइट कंटेनर में इनको डाल के फ्रिज में रख लेंगे। सारे भल्ले हमारे रेडी हो गए हैं, सब फ्राई कर लिए हमने और सबको हम दोबारा से डीप फ्राई कर रहे हैं। किसी भी साइड से ये कच्चे नहीं रहने चाहिए, तो हम इनकी साइड्स बदल के अच्छे से इनको फ्राई कर लेंगे। भल्ले हमारे फ्राई हो चुके हैं, गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। भल्लों को डीप फ्राई करने के लिए मीडियम टेम्परेचर इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अगर हम इसको हाई फ्लेम पे करेंगे तो वो बाहर से गोल्डन ब्राउन बहुत जल्दी हो जाएँगे और अंदर से कच्चे रह जाएँगे। और अगर लो फ्लेम पे करेंगे तो ये ज़्यादा ऑयल अब्जॉर्ब करेंगे, तो इसलिए हम इन्हें मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे। भल्ले रेडी हो गए हैं, तो अब आप इनको निकाल के रख लेंगे किसी प्लेट में। अगर आप इसको बाद के लिए भी रखना चाहते हैं स्टोर करके, और अगर आप अभी सर्व करना चाहते हैं तो आप एक bowl में पानी ले लेंगे, थोड़ा सा गर्म पानी लेंगे और ये सारे भल्ले आप उसमें डाल देंगे, जिससे कि सारा एक्सेस ऑयल उसमें निकल जाएगा। ये प्रोसेस आप तीन से चार बार करेंगे। पाँच मिनट तक आप फ्राइड भल्ले इस bowl में डाल के रखेंगे, उसके बाद फिर आप इसका पानी चेंज करेंगे। पानी में सोक करके रखने से भल्ले और भी सॉफ्ट हो जाएँगे, स्पॉन्जी हो जाएँगे और इनका साइज़ भी डबल हो जाएगा। तीन से चार बार आप इनका पानी चेंज कर लेंगे और उसके बाद आप हींग वाले पानी में इनको सोक करके आधे घंटे के लिए रख देंगे। हींग के पानी में रखने से भल्ले अच्छे से फ्लेवर एब्जॉर्ब कर लेते हैं और हींग डाइजेशन के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। तो अब हम इसमें गर्म पानी और डाल रहे हैं।
सारे भल्ले अब हम इसमें डाल देंगे। एक से दूसरे पानी में ट्रांसफ़र करते वक्त हम भल्लों को प्रेस नहीं करेंगे, ऐसे ही डाल देंगे। इनको हम थर्टी मिनट्स के लिए रख देंगे ढक के। अब हम दोनों चटनी तैयार कर लेंगे।
Hari chutney बनाने के लिए आधा कप Coriander leaves लेंगे, उससे आधी क्वांटिटी में पुदीना के पत्ते लेंगे, एक बड़ा प्याज, तीन से चार हरी मिर्च और एक इंच अदरक। अब ये सब हम एक जार में डाल देंगे। थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और इसे ग्राइंड कर लेंगे। Hari chutney हमने ग्राइंड कर ली है। अब हम इसे एक छोटे bowl में निकाल लेंगे। इसमें एक छोटी चम्मच चीनी और आधा नींबू निचोड़ देंगे और अच्छे से मिला देंगे। इस तरह से Hari chutney हमारी रेडी है। अब हम इमली की चटनी बनाएंगे।
वन बाय फोर कप इमली।
इसको हम अच्छे से वॉश करके गर्म पानी में सोक कर देंगे और आधा कप गुड़ लेंगे। इसे भी हम एक कप पानी में भिगो के रख देंगे। इमली की चटनी के लिए काला नमक, किशमिश, लाल मिर्च और जीरा चाहिए। एक कढ़ाई में दो चम्मच आप तेल डाल लेंगे। सबसे पहले आप इसमें जीरा डालेंगे। इमली को आप अच्छे से हाथ से मसल लेंगे और पल्प के साथ ही कढ़ाई में डाल देंगे। गुड़ का घोल भी इसी तरह से आप इसमें डाल देंगे। इसको मैंने छान लिया है पहले ही। बाकी के इंग्रेडिएंट भी अब हम इसमें डाल देंगे। काला नमक आधी छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, किशमिश भी आप इसमें दो चम्मच डाल देंगे। इसको 10 से 15 मिनट तक आप बॉयल होने के लिए फ्लेम पे रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे रख सकते हैं, हाई पे भी रख सकते हैं।
एक बड़े bowl में हम 500 ग्राम curd ले लेंगे। इसको दो मिनट तक थोड़ा सा फेंट लेंगे और इसमें दो चम्मच पाउडर शुगर या फिर जो चीनी आपके पास है वो आप इसमें डाल सकते हैं। बहुत ज़्यादा इसको नहीं फेंटेंगे। चीनी डालने के बाद आप इसे फ्रिज में रख देंगे।
इसमें दो चम्मच चीनी हमने डाल दी है। अब हम जल्दी से स्पेशल bhalla masala भी रेडी कर लेंगे। इसके लिए थोड़ा सा जीरा, थोड़े सी अजवाइन, इसको हम एक मिनट के लिए भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें लाल मिर्च पाउडर, काला नमक और चाट मसाला मिला लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। इमली की चटनी में उबाल आ गया है और ये काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। अब हम इसे बंद कर देंगे और अब हम भल्ले देख लेते हैं। भल्ले हमारे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। इनका कलर भी वाइट हो गया है। जब हमने फ्राई किया था तो ये गोल्डन ब्राउन थे, फूल चुके हैं। और अब आप इनको ज़्यादा प्रेस नहीं करेंगे, हल्के हाथ से इनको ठंडे पानी में निकाल के रख लेंगे। बहुत सॉफ्ट भल्ले रेडी हुए हैं, आप देख सकते हैं। साइज़ भी बिल्कुल डबल हो गया है। दही भी बिल्कुल ठंडी हो चुकी है और चटनी भी हमारी रेडी है। मसाला हमने पीस लिया है। अनार के दाने ऑप्शनल हैं अगर आप डालना चाहते हैं। भल्ले बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं। अब आप इनको दही में डाल सकते हैं और एक और bowl में आप एक्स्ट्रा दही रखेंगे क्योंकि इसमें दही सबसे ज़्यादा यूज़ होती है। एक एक करके आप हल्के हाथ से इनको दही में मिला देंगे। सर्व करने से पहले दही भल्ले और चटनी सब ठंडे होने चाहिए, तो आप आधा घंटा पहले फ्रिज में रख के भी वेट कर सकते हैं। एक प्लेट में आप दो से तीन भल्ले डालेंगे और अपने स्वाद अनुसार उस पर मसाला डाल लेंगे जो हमने रेडी किया है। और फिर आप इसमें Hari chutney और इमली की चटनी भी डाल लेंगे और अनार के दानों के साथ आप इसे Garnish कर लेंगे। गाइस, इस वीडियो में हमने सारी चटनी, मसाला, भल्ले सब कुछ कवर किया है, तो आप भी घर पे ट्राई कीजिए। बहुत इजी है दही भल्ले बनाने और दाल को फेंटना ही इसका सीक्रेट है। अगर आप दाल अच्छे से फेंट लेंगे तो बहुत अच्छे से बन के आएंगे आपके दही भल्ले।
गर्मी के मौसम में thande dahi bhalle सबको बहुत अच्छे लगते हैं। चटनी आप एक दिन पहले बना के रख सकते हैं, तो इसमें आप अपना टाइम सेव कर लेंगे। Thanks for watching. Like, share and subscribe. Thank you. Bye bye. Take care.